नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं Tractor K Videos YouTube channel पर। किसान भाइयों, क्या आपके पास swaraj का कोई भी ट्रैक्टर है? अगर है तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही जरूरी है, क्योंकि swaraj के उन ट्रैक्टर्स में जिनमें power Steering आती है और वो ट्रैक्टर जो कि दो या तीन साल पुराने हो चुके हैं, उनके अंदर एक समस्या बहुत ही कॉमन रूप से देखी जाती है, जो कि है power Steering के अंदर जो power Steering का जो पंप होता है उसके अंदर जो गुट्टी लगी होती है, यानी कि जिससे आपका जो ट्रैक्टर है आप टर्न करते हैं तो वहाँ पर जो है गैप बन जाता है, वह बेकार हो जाती है। तो किसान भाइयों, इसका सबसे मुख्य कारण है इसके अंदर कोई भी ग्रीसिंग पॉइंट या ऑयलिंग करने के लिए जगह नहीं देना, क्योंकि आप इस वीडियो के अंदर देख सकते हैं कि किसी भी swaraj tractor के अंदर जो power Steering का पंप है और जहाँ से यहाँ पर टर्न होता है तो यहाँ पर कोई भी ग्रीसिंग करने के लिए पॉइंट नहीं दिया जाता है और ना ही ऑयलिंग करने के लिए। तो किसान भाइयों के यहाँ पर सबसे बड़ी समस्या होती है कि दो या तीन साल जब ट्रैक्टर पुराना हो जाता है तो उसके बाद में धीरे धीरे इसके अंदर आपको आवाज़ें आने लगती है, क्योंकि इसकी जो गुड्डी है वो धीरे धीरे कटने लगती है, क्योंकि कोई भी ग्रीस और ऑयल खत्म होने के कारण यहाँ पर गैप बनने लगता है। अगर आप इस पर लापरवाही करते हैं तो आपको ये पंप की जो पूरी रोड है वो आपको चेंज करनी होती है या फिर आपको भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो किसान भाइयों, आज का इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि बिना किसी ग्रीसिंग पॉइंट के या बिना किसी ऑयलिंग की जगह दिए हुए आप इस ऑयलिंग ग्रीसिंग किस तरह से कर सकते हैं और आप अपने काफ़ी पैसे बचा सकते हैं। तो किसान भाइयों, वीडियो में अंत तक बने रहे। वीडियो पसंद आए और इसी तरह के वीडियो सब अगर आप देखना चाहते हैं ट्रैक्टर से जुड़े हुए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं किस तरह से हम इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको एक सीरिंज लेनी है, यानी कि इंजेक्शन लेना है। और सबसे बड़ी बात, इसके अंदर जो सुई लेनी है वो पतली वाली लेनी है। इसका क्या कारण है मैं आपको बताऊंगा बाद में। किसान भाइयों, उसके बाद में आपको क्या करना है कि आपको इसके अंदर पतला से पतला वाला ऑयल लेना है, जो कि इसके अंदर आपको भर लेना है। इस इंजेक्शन को आपको ऑयल से भर लेना है, पतले ऑयल से। उसके बाद में आपको क्या करना है कि सुई को लगाना है और सुई को लगाने के बाद में आपको ध्यान रखना है कि पतली सुई आप ले। तो आपको जो है रबड़ दिख रहा है, आपको यहाँ पर इस पूरे ऑयल को एक या दो इंजेक्शन जैसा आपको ठीक लगे आपको इसके अंदर डाल देना है ऑयल। तो इससे क्या होगा कि आपका ऑयल अंदर भी चला जाएगा और आपका जो रबर है वो डैमेज नहीं होगा। मैंने आपको बोला था कि पतली सुई लेना है, तो पतली सुई का यही कारण है कि आपका जो रबर है वो डैमेज नहीं होगा और उधर से और अंदर से जो ऑयल है वो लीक नहीं होगा, लीकेज नहीं होगा। तो इस तरह से आप ऑयलिंग आसानी से कर सकते हैं और आपके काफ़ी पैसे की बचत कर सकते हैं, आपकी रोड ख़राब नहीं होगी। आप लगभग चार पाँच महीने छः महीने में इस तरह से ऑयलिंग कर सकते हैं। और अगर आपके उसमें आवाज़ आने लग गई है तो आप तुरंत ही इसके अंदर इस तरह का इंजेक्शन से ऑयल डालिए तो आपको फ़ायदा हो जाएगा। तो किसान भाई, यह वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।